हेलो एबरिबरन स्वागत है हमारे यूटूब चानल एसेट सिलाई सेंटर में तो दोस्तों आज आपके बतावने वाला हूं की चल्वार स्टेचिंग कैसे करते हैं तो देखे दोस्तों हम यहां पर मियानी जोड लेंगे तो मियानी हम जोड़ेंगे एक पुट के हिसाफ से तो चलिए यहां पर मियानी कर लेते हैं अच्छे से तो यह देखे दोस्तों हम यहां पर मियानी पर शिलाई लगा लिए हैं चलिए हम दूसरा करली ले लेंगे और दूसरे करली कर भी इसी तरह से जोड लेंगे जिस तरह से हमने यह पहले वाला करली जो रहा है तो चलिए लेकर दोनु तरब के हमारा ये करली जुरख का है मियानी के साथ में तो चलिए दोस्तों, हम सबसे पहले आपके पला ले लिती हैं अग trouble हम जो रेंगे हम बरे वाले पले में जो दो पहले दोस्तों हम ले लेना है तो दूसरा बाला पला भी कर दोफो में लेंगे हम गजरेंगे अब दुसरों पंद्लावा वहें में रख लिया हैं सो सेी चैन से हमने पहले बताया उसी हिसाब से दोनो Fenna कली को अटेज कर लेंगे यहां पर हमने कली कर लिया है चलिए भुटका लगा लेता है क्योंकि हम बैक में जोलेट डालेंगे तो बैक में दोस्तो चार पिलेट ही डालेंगे और फरेंड में जितना प्रेंड में पूरा डालेंगे तो यह देखिए हम नियानी करें कि दो ऊस जाइट पर डालना है अब विज साइड दोना तरफ दो प्रत हमें यहां यहां पे अच्छे से डाल लेना है कि यह देखे दोस्ते हम नहीं पर बैग में प्रलेट डाल ली आ है चैनल यहां पर हम बिल्ट को बना लेते हैं तो बिल्ट कि इसमें जो नारा डालेंगे तो आधे इंच में फिर हम उपर छोड़ कर और हम पोरा शिलाई लगा लेंगे एक बूर के हिसाब से तो यह देखे दोस्तों हम यहाँ पर नारे को लिए आधा इंची छोड़ कर और शिलाई लगा लिए चलिए भी इसको हम मारजिन को हम पक्का मोड लेते हैं ताकि जो खुच राए वो बाहर दीके नहीं तो इसलिए हम उल्टा साइट की रत्व अपसे हम मारजिन को मोड लेते हैं अच्छा से यह देखिए चलिए अब इसमें हम नारा लगाने बाला फोल कर लेते हैं तो जितना हमने च्वड़ा था नारा लगाने के लिए उसी के हिसाब से हमें आपे फोल कर लेना है और देर इंच के हिसाब से हमें पूरे को अच्छे से फोल कर लेना है ताकि नारा आप असानी से लगा सकते हैं आपको लगाने में कोई दिक्कत ना हो है यह देखिए यह है आप अपने हिसाब से जतना सवार रखते हैं उसी साव साथ मूँद सकते हैं हम YAMP यहां पर बेंडीजिक गारेने कि लिए हैं है यह देखिवर लेते हैं ह tv द्ज़स्तो ऑन चुका इंचनल सभें पकर बे जो कि यह दखिए सब्सक्राइब एक पाइब के लिए कि नीचे खुटका लगा देते हैं उपर हम अधे छोड़कर हम खुटका लगाएंगे शिलाई से और नीचे भी हम आधा इंची छोड़कर हम खुटका लगा लेते हैं फिर इसको हम बीच चे हम काट देंगे और इसको मच्छे से हम फोल कर लेंगे पतले बारीकी से ताकि जो पॉकिट का जो मुह अच्छे से बन जाया तो चलिए हम यहां पे इसको फोल कर लेते हैं बिदम पतला सा फोल कर लेना है आपको भी इसी तरह से ध्यान रखे कि जब भी आप पोकिट लगाए तो दाहिने साइड में ही लगाए तो यह देखे दोस्तों हमने यहां पे दोनों साइड का फोल कर चुके हैं तो चलिए दोस्तों दोनों साइड में हम थोड़ा फिनिसिंग दे देते हैं पोकिट में तो इसको हम यहां पे थोड़ा इसको दबा देंगे जो हमने फोल किया है वहलका साहम यहां पे पॉइंट पपर दब देंगे ताकि जो है अच्छ एह ठीस है से ज़ेषब ही हमारा त्यार हो जाएगा कि दोनों लेप है nude चंण थोड़ा थोड़ा दबादेंगे उससे क्या था कि हुमारे को कच्छा मर्जी ये वह दिखता नहीं अच्छे से पक्ता हो तो देखे दोस्तों हमने यह पर कपड़ा ले लिया इसे हम काट लेते हैं कि अब सबसे पहले हम यहाप एक कपरा काट लेते सीधा कि इसका बाद चैनल जैसे हम चौरा रखेंगे पॉटित के लिए तो यह देखिए हम यहां पर अच्छे से इसको भी कटिन कर लेते हूं तो चलिए इसको भी कटिन कर लिए दोस्तों और इसका हम लंबाई लंबना आप लेंगे तो लंबाई 6 इंचे हमने नीचे रखा है पोकिट के लिए और 6 इंचे उपर पुरा हम 12 इंच गां तयार रक लिए है तो इसके हम कच्छा कर लेते हैं को कि डोनों साइब से और युषेम अच्छे से पल्टी कर और फिर में कर लिए पूर्ट के हिसाब से कि यह देखे दूस्ताइब याँ अच्छा कर लिया है फिर इसके बाद अंपका करना है अच्छे से कि यहां पर जिस तरफ हम नारावाला शिलाई लगाये उस तरफ हमिझे नगा पर नहीं चखर पाई इसलिए हम यह देखे तो हम अच्छे से यहां पर भी शिलाई लगा लेते हैं बठा कर और यह देखे दोस्तों है न हम अ को सुंए कि इंकर के ऌसंगर के दिन खसंवान चाहिए ऊंत्रे को मुझे मैं ऑए जबातन फिर यह दोस्तों माइए से ओपना तो हम फूरा वेल्ट हमारा शारे इंश्णьте यहां पहुणने दस हमाने लगा लींगे कर दो आपने दो सिंद्पे हम यहां पर खुटका लगा लेंगे डवल पल्ले में हमसी नहीं दालेंगे। कि के देखें दौस्तों हम कुरे में हम यहां यहां पर डालेंगे। है तो इसी तरह से आपको भी प्रड डाल लेना है। कि यह देखिए दूस्तों हम अच्छे सकते द्यां रखना आप कि पल्ले में जवाबी फोलेत आप जरूर लगाए पहले खुटके से हम म्यानी तक पहुत पैलेट डालेंगे पिर हम म्यानि से हम शुरू करेंगे तो आगे के तरफ पोलेत डालेंगे ताकि यह जो अच्छे से जवावी फिलेट डल जाए जब भी आप सलवार बनाए तो उसमें जवावी फिलेट ही डालेए उससे क्या होता है जवावी फिलेट डालने से दिखने में भी अच्छा लगता है तो चलिए आप एक बीस सिंटर से हम बेल को मटेज कर लेते हैं तो यह देखे दोस्तों में रख लिया है अब इसको हम एक बुट के हिसाब से हम बेल्ट को अटेज कर लेंगे अच्छे से तो यह देखे दोस्तों हमारा यह बेल्ट बहुत ही फिनिसिंग के साथ हमारा अटेज हो रहा है क्यों आए है आई आए अजया लगा लेते हैं फिल गोल को पक्ता करने के लिए कि ओभ एक बुट के लिए भुपराब ले दोस्तों जो हम मोहरी के हम बनाएंगे तो बुकुरम का जो चोँराए लंबाई हमें जीतना हम सलवार का लावन है इसी इंसाब से हम है लंबाई रख लेंगे तो चोरा दोस्त हम यहां पर तीन इंची बुक्रम ले लिए है को और हाँ इससे अठ्छलें में अठ्छी करेंकें लेका ना गलक्राई करने में आठ्छी का भूत ह हैं Rosa छहलँ हमकच्छा कर लेते इसको अभुर में कच्छा कर लिया चलिए बूत के ने ज़ाई लगा लेते हैं उपर से जब गए जुडे हम पक्का कर लेते हैं तागी हम अच्छे से औरलाब का भी चुछ लगा लेंगे दोने तरफ हम दो दो सिलाई लगा लिए अच्छे लिए प्राम लहरिया डिजाइन बना लेते हैं तो यह दिखे दोस्तों आप भी इसी तरह से डिजाइन बनाएए चौरा बकरम आप लगाते हैं तो फिर उसके बाद हम यहाँ पर डबल सिलाई जरूर लगा देंगे क्यों सिलाई में बहुत ही अच्छा मोरी कर डिजाइन लगता है तो यह देखे दोस्तों हमने यहाँ पर सिलाई भी लगा लिया डबल चलिए हम साइड मार लेते हैं सल्वार का तो इसका मोरी हम तयार रख रहे हैं छे इंची हम मोरी रखकर और अच्छे से हम यहाँ पर साइड लगा लेते हैं तो चलिए दोस्तों साइड लगा कर आपको बताते हैं पुरा कि यह देखे-दोस्तर हमने आप अच्छे से साइड लगा रहे हैं साहिट लगाते समय आपको जवाइन से जवाइन मिला लेना है मियानि का और कर इने का और मोरी हम एक बराबर होना चाहिए तो चलिए दोस्तों फाइनल लुक बनकर त्यार होगी आप वीडियो अगर अच्छा लगा हो तेक लाइक कर देजे अगर आप चैनल पर पहली बात